चलिए सर। क्लियर है सर। चलिए लास्ट क्लास में हमने कुछ क्वेश्चंस किए थे ईओक्यू से रिलेटेड, और ईओक्यू में हम टोटल कॉस्ट और डिस्काउंटिंग कॉस्ट से अगर हमें माल मिलता है हम उसको खरीदें या ना खरीदें ये देखा था। जितने बच्चे नए हैं आज की क्लास में उनको पुरानी क्लास पहले देखनी पड़ेगी तो ही अब आगे क्लास समझ में आएगा, नहीं तो वो कंफ्यूज रहेंगे थोड़ा, तो वो चीज़ें ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब आ जाते हैं सर आगे क्या पढ़ाओगे सर अब। हालांकि एक ये क्वेश्चन है, आ, ये क्वेश्चन भी कर लेते हैं। चलो क्वेश्चन देखिएगा क्या कहता है, एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन कहता है a firm able to obtain quantity discount on the order material as follow. Firm जो है एक डिस्काउंटिंग क्वांटिटी ऑब्टेन करना चाहती है और कहता है कि अगर आपने 250 टन से कम के ऑर्डर किए तो आपको छह रुपए का हिसाब से पड़ेगा, यानी एक स्लैब रेट है कहीं ना कहीं। और 250 से लेके अगर 800 के बीच में आपने ऑर्डर किए तो आपको थोड़ा सस्ता सामान पड़ेगा, दैट इज पांच रुपए नब्बे पैसे। और अगर आपने 800 से लेके 2000 तक ऑर्डर किए तो आपको थोड़ा और सस्ता हो जाएगा सामान, यानी जितनी ज्यादा बल्क में सामान खरीदते जाओगे आपका रेट सस्ता होता जाएगा। और अगर आपने 2000 से लेस और 4000 तक करें तो 5.70 और 4000 से ऊपर 5.60। कहता है द एनुअल डिमांड आपका 4000 है, भैया आप पूरे साल में 4000 यूनिट ही डिमांड कर सकते हो, इससे ज्यादा डिमांड नहीं करोगे। स्टॉक होल्डिंग कॉस्ट यानी ये कैरिंग कॉस्ट हो गया, कैरिंग कॉस्ट 20% है तो 20% किसका होगा, इन प्राइसों का 20% जो आप यूनिट चूज करोगे, ठीक है, जो यूनिट चूज करोगे उसका 20%। Material cost per annum delivery cost, जो material कॉस्ट का है और डिलीवरी कॉस्ट छह रुपए है। You are required calculate best quantity order. अब भैया पिछले क्वेश्चंस में हमने क्या देखे कि एक बार हमारा ईओक्यू मान लेते हैं चार सौ आया, चौबीस सौ आया था और उसने बोला एक बार 4000 खरीदो तो दोनों में से कौन सा बेस्ट है। अब हमें एक तो ईओक्यू का तो देखना ही है, उसके साथ हर बार एक बार हमें ये हर एक क्वांटिटी को खरीद के देखना होगा। जैसे लेस देन 250 बोला तो हम 200 मान लेते हैं, एक बार 200 खरीद के देख लेंगे, एक बार हम लेस देन 800 तो हम 250 देख लेंगे, फिर हम आगे बढ़ाते जाएंगे उसके हिसाब से चलते जाएंगे। तो सबसे पहले तो आपको क्वेश्चन समझना होगा कि क्वेश्चन डिमांड क्या कर रहा है। तो एक बार लेस देन 250 कितना होगा हमारा, 200 ले लो। अब 200 के बाद अगली यूनिट क्या कहता है, 250 लेकिन लेस देन 800, तो आप यहाँ पे कुछ भी ले सकते हो 250 और 800 के बीच में, तो हम एक सीक्वेंस ले लेते हैं, दो सौ के बाद सीधा 800 ले लेते हैं, ठीक है ना। आठ लेस देन 800 का मतलब चलो 250 ले लेते हैं, फिर 250 के बाद क्या कहता है ये 800 ले लेंगे। यानी मैं एक कैटेगरी बना लेता हूँ यहाँ पे, आपको जब मैं बना के दिखाऊंगा तो समझ में आएगा थोड़ा। और ये थोड़ा सा पहले हम देख लेते हैं कि हर बार हम कितनी क्वांटिटी ऑर्डर करेंगे। तो कितनी क्वांटिटी ऑर्डर करेंगे, एक काम करते हैं, एक बार हम 200 ऑर्डर करके देख लेते हैं। तो 200 जब ऑर्डर करेंगे क्वांटिटी तो आप बताओ मुझे क्या प्राइस मिलेगा? सर आपको ये प्राइस मिलेगा। एक बार हम क्या करते हैं सर 250 ऑर्डर करके देख लेते हैं, तो क्या प्राइस मिलेगा सर? ये प्राइस मिलेगा। अब 800 से 2000, तो एक बार क्या करते हैं हम सर 800 ऑर्डर करके देख लेते हैं, मतलब कुछ भी ले सकते हो इसके बिटवीन नंबर आप, ठीक है ना। 800 ऑर्डर करके देख लेते हैं तो आपको ये पड़ेगा। इसके बाद देखा जाए तो 2000, 800 के बाद आप क्या ऑर्डर कर लो सर, नहीं 800 एंड लेस देन 2000, अब 2000 है तो 2000 ऑर्डर कर लिया। इसके बाद अगला हम कितना ऑर्डर कर ले सर, 4000 एंड अबव, फिर 4000 ऑर्डर कर लिया। यानी डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी से हम ऑर्डर करते जाएंगे। जब ऐसे ऑर्डर करेंगे तो मैं सबसे पहले कैटेगरी बना के सबसे पहले टोटल कॉस्ट देख लूं भैया कि टोटल कॉस्ट क्या होगा। मैं अभी बाद में क्वेश्चन को शिफ्ट करूंगा। आपका सबसे पहला कॉलम मैं बना लेता हूं कि भैया material का कॉस्ट कितना पड़ेगा आपको, किसका कॉस्ट निकाल रहे हैं हम sir, material cost. Sir material cost कितना पड़ेगा पूरे साल का, कितना 4000 है, तो आप 4000 लेके आओगे और इस वाले लेवल पे आपको रेट पड़ेगा छह रुपए के हिसाब से, तो it means आपका पड़ेगा दो लाख चालीस हजार अगर आप 200 200 यूनिट करके लाते हो। ये तो हो गया material खरीदने का खर्चा। अब आपका ऑर्डर का भी खर्चा आएगा, तो ऑर्डर का खर्चा कैसे निकालोगे, यानी ओ that is आप 4000 है और आप हर बार कितने यूनिट खरीदने जा रहे हो, तो आपको पता चल गया फ्रीक्वेंटली नंबर ऑफ कितने राउंड लगेंगे आपके। अब नंबर ऑफ राउंड, एक राउंड हुए कितना खर्चा कर रहे हो, छह रुपए। ऑर्डर कितने का है, छह का। तो अगर आप देखो कैलकुलेटर कहाँ गया ये रहा, कितने, चार हजार डिवाइडेड बाय दो सौ इंटू छः, एक सौ बीस, यानी आपका ऑर्डरिंग कॉस्ट लगेगा एक सौ बीस। अब हम आगे देख लेते हैं सर कैरिंग कॉस्ट कितना लगेगा, हर एक यूनिट का निकालेंगे हम, क्योंकि मैं एक कॉलम बना लेता हूँ, नहीं तो हर किसी का करना थोड़ा सा लेंदी हो जाता। कैरिंग कॉस्ट कितना, EOQ कितना है हर बार, कितने, 200 डिवाइडेड बाय 2 इंटू में कितना EOQ है। क्वेश्चन कहता है भैया EOQ जो रहेगा वो रहेगा 20% ऑफ कॉस्ट, तो कॉस्ट कितनी हमारे छः, छः रुपए का कितना हो जाएगा 1.2। कुछ बच्चे समझ नहीं पाएंगे तो मैं बता देता हूँ, छः रुपए कॉस्ट था और इसका 20% निकालिए, that is ऐसे आया 1.2, तो ये कितना हो जाएगा 100 इंटू में 1.2, 120।
कितने आ गए? 120 आ गए, ठीक है ना। 200 डिवाइडेड बाय दो इंटू में 1.2, 120। तो आप खुद समझ सकते हो EOQ यही निकल के आएगा इसका, अगर हम निकालेंगे ना तो इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी यही निकलने वाला है, क्योंकि दोनों सेम आ गया है। चलो 250 पे क्या होगा सर, आप 4000 ही यूनिट खरीदोगे, लेकिन अब आपको रेट जो मिलेगा वो मिलेगा पाँच रुपए नब्बे पैसे। बताओ कितने हुए? <laughs> कितने? तेईस छः सौ थोड़ी होगा। अच्छा तेईस छः सौ, मैंने दो चालीस कर दिया इसको। चलो इसके बाद देखा जाए तो इसका क्या आएगा सर, आप ढाई सौ यूनिट ले रहे हो तो चार हज़ार divided by two five zero into में अब जो आपको पड़ेगा छः रुपये के हिसाब से, ये थोड़ा सस्ता हो जाएगा। अब आप कितने आ रहे हैं, ढाई सौ डिवाइडेड बाय टू इंटू, अब इसका रेट कैसे निकालोगे सर, 5.9 का ट्वेंटी परसेंट, फाइव पॉइंट नाइन का twenty percent, twenty percent, one point one eight. ठीक है, इसको अभी साइड कर देंगे, कोई बात नहीं। ये कितना आ रहा है, चार हज़ार divided by two fifty six, ninety six. देखो अब ऑर्डर करने का खर्चा घट गया। इसके बाद यहाँ पे आ जाएंगे तो कितना आएगा सर, चार हज़ार ही यूनिट खरीदोगे, लेकिन आपको एक ही कीमत पड़ेगी अब कितनी, तीसरे कैटेगरी में आ गए फाइव पॉइंट एटी, तो चार हज़ार इंटू फाइव पॉइंट एट, तेईस हज़ार दो सौ। अगले कैटेगरी में अगर हम जाते हैं तो अगले कैटेगरी में क्या आएगा सर, अगले कैटेगरी में आ जाएगा हमारा फिर से 800 यूनिट लेने गए तो चार हज़ार डिवाइडेड बाय चार हज़ार डिवाइडेड बाय आठ सौ इंटू में छः रुपये ही रहेगा ये तो, तो चार हज़ार डिवाइडेड बाय आठ सौ इंटू में छः, भाई ये देखो कितना कम हो गया तीस, लेकिन ये बढ़ जाएगा आपका। यहाँ पे इसका लिखा नहीं, लिख देता हूँ ढाई सौ डिवाइडेड बाय दो इंटू में वन पॉइंट वन एट, ये आ गया एक सौ सैंतालीस पॉइंट पचास। ठीक है, इसमें कितना आ जाएगा देखो अब, अब आ जाएगा हमारा कितने आठ सौ डिवाइडेड बाय दो इंटू में, अब इसका रेट क्या आएगा हमारा, क्योंकि पाँच रुपये अस्सी पैसे है तो पाँच रुपये अस्सी पैसे का बीस परसेंट निकालोगे अब रेट कैरिंग कॉस्ट में, पाँच रुपये अस्सी का बीस परसेंट, ये आ गया that is one point one six into में चार सौ, ये देखो चार सौ चौंसठ, कितनी तेज़ी से रेट बढ़ रहा है ये, यानी रखने का खर्चा बढ़ता जा रहा है। ठीक है, कुछ बच्चों को यहाँ दिक्कत हो सकती है, इसको साइड कर देते हैं थोड़ा क्वेश्चन को।
दो हज़ार। अब अगले पे चले हम, अगले पे सर कैसे निकालोगे सर? सर आपको चार हज़ार यूनिट ही खत्म होंगे, लेकिन क्योंकि दो हज़ार क्वांटिटी आप ऑर्डर कर रहे हो तो आपका रेट घट के हो जाएगा दो हज़ार में पाँच रुपये सत्तर पैसे, ठीक है, बाईस हज़ार आठ सौ। अब थोड़ा और आगे अगर हम चलें तो ये हो जाएगा हमारा सर चार हज़ार, और खर्चा कम होगा क्योंकि हम दो हज़ार कर रहे हैं इंटू में छः, तो सर बारह रुपये ही लगेंगे। यहाँ बढ़ जाएगा, कितने हो जाएंगे सर दो हज़ार डिवाइडेड बाई टू इंटू में, अब इसका रेट कैसे निकालोगे सर? पाँच रुपये सत्तर पैसे का कितने परसेंट सर? बीस परसेंट, सत्तर इंटू बीस परसेंट वन फोर, कितने आगे ग्यारह सौ चालीस, ठीक है सर। अब अगले में आ जाओ सर, चार हज़ार ही पूरे यूनिट खरीदोगे और कितने का खरीदोगे आप? अब पड़ेगा आपको पाँच रुपये, पाँच रुपये साठ पैसे। इसके बाद आपका चार हज़ार डिवाइडेड बाय चार हज़ार इंटू में सिक्स, अब सिर्फ छः रुपये लाने का, एक ही बार लिया होगे। अब चार हज़ार डिवाइडेड बाय दो इंटू में, अब जो निकालोगे फाइव पॉइंट सिक्स इंटू में ट्वेंटी परसेंट इसका कैरिंग कॉस्ट वन पॉइंट वन टू, कितने आ गए बाईस चालीस, डबल हो गया इसका। यहाँ कितने आ गए छः रुपये और ये कितना आ गया बाईस हज़ार चार सौ। नाउ आपको बेस्ट ऑप्शन चूज करना है, तो आप मुझे बताओ बेस्ट ऑप्शन कहाँ होगा जहां पे टोटल कॉस्ट क्या हो जाए सबसे लीस्ट, है ना, जहां पे टोटल कॉस्ट क्या आ जाए सबसे लीस्ट, और टोटल कॉस्ट लीस्ट हमें सारे कॉस्ट पता चल गया, अब टोटल ही करना है ना बस हमें, तो अब बस हमें टोटल करना है, तो टोटल कैसे करेंगे, ये और ये ये जोड़ देंगे। मैं इसको ना थोड़ा सा और आपको मतलब कंफ्यूजन ना हो इसके लिए मैं इसको इस तरीके से कर देता हूँ, ठीक है। अब इनका टोटल करते जाइए आप हर लेवल का, मुझे बताते जाइएगा फर्स्ट का क्या है, सेकंड का क्या है। पिछली बार ये क्वेश्चन पूछा गया था आपके एग्जाम में इस टाइप का, बताइए पहले वाले के कैसे जोड़ोगे, चौबीस हजार दो सौ चालीस, चौबीस दो सौ चालीस, ये टोटल कॉस्ट है।
दूसरे वाले के कैसे जोड़ोगे सर? तेईस छः सौ प्लस में छियानवे प्लस में एक सौ सैंतालीस पॉइंट पाँच, ये आ गया तेईस चौरासी थ्री पॉइंट नहीं चौरो तेईस चौरासी थ्री पॉइंट फाइव आ गया, ठीक है। अगले का twenty three two hundred plus thirty plus four sixty four, ये आ गया ट्वेंटी थ्री सिक्स नाइन फोर। अगले का देखेंगे तो two two eight double zero twelve plus में इलेवन इलेवन चालीस, ये ट्वेंटी थ्री नाइन फाइव टू। अगले का देखेंगे तो sir two two four double zero six और टू टू फोर जीरो, ये आ गया ट्वेंटी फोर सिक्स फोर सिक्स। तो अब इस लेवल में जितने भी हैं, ये तो सारे वो लेवल है जो उन्होंने बताया। एक बार EOQ भी निकाल लेते हैं, इसका क्या है। तो सर अगर EOQ देखें हम, EOQ इकोनॉमिक, तो हम क्या निकालेंगे, two A O divided by C. अब क्वेश्चन में आप ध्यान से देखो तो हमें सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पे गिवन है, सारी चीजें गिवन है। हमारा बेस प्राइस जो होने वाला है वो सिक्स के ऊपर लेके चलेंगे जब भी निकालेंगे। तो टू इंटू में एनुअल डिमांड कितने हैं चार हजार, ओ कितना है हमारा छः, डिवाइडेड बाय सी कितना होगा ट्वेंटी परसेंट, वन पॉइंट टू, इसका अंडर रूट निकाल दो, यानी सर चार हजार इंटू में सिक्स इंटू में दो डिवाइडेड बाय वन पॉइंट टू, हाँ कितना आएंगे दो इंटू में चार हजार, ये आ गया दो सौ। और दो सौ पे मजे की बात आप देखोगे दो सौ पे हम पहले ही निकाल चुके हैं, दो सौ पे हमने पहले ही निकाल लिया। पहले यहां तक देखो सर, कैरिंग कॉस्ट में डिलीवरी बाय टू क्यों होगा, हाँ divided by two, average basis पे अगर लास्ट क्लास आपने नहीं देखा तो फिर आपको थोड़ी दिक्कत होगी, एवरेज बेसिस पे निकालते हैं। यहां तक बताइए अब हमें क्या बताना था, बेस्ट क्या है, क्वेश्चन क्या कहता है, क्वेश्चन के ध्यान से सुनिए और क्वेश्चन को ध्यान से जवाब दीजिए, क्वेश्चन के ध्यान से आंसर को देखिए। क्वेश्चन क्या कहता है कि आपका बेस्ट क्वांटिटी ऑर्डर क्या रहेगा, तो जो सबसे कम प्राइस होगा वो बेस्ट होगा। तो सर ये चौबीस हजार दो सौ चालीस तेईस, इन दोनों में बेस्ट कौन सा है, तेईस। यहां पे आठ सौ तिरतालीस है, यहाँ छह सौ चौरानवे, तो बेस्ट ये है। अब इसमें कंपैरिजन करेंगे तो तब भी बेस्ट यही है, इससे तो बढ़ रहे हैं। तो अगर बेस्ट लेवल आप मुझसे जानना चाहते हो तो ये मैंने कर दिया, बेस्ट लेवल ये है, यानी हमारा बेस्ट लेवल है 800 यूनिट लेना है हमें, यानी बिटवीन 800 टू आपका 2000 के बिटवीन मंगवाओगे तो आपका सबसे लीस्ट कॉस्ट और बेस्ट ऑर्डर क्वांटिटी रहेगा। इस क्वेश्चन में ये बताना था मैं। <laughs> देखिए आप एक बार, ये हैंड रेस का ऑप्शन का आज आवाज क्यों नहीं आ रहा मेरे पास, बताइए किसी को डाउट है इसमें?
जितने बच्चे लाइव है बता दीजिए किसी स्टूडेंट को डाउट। सुप्रिया का कहना है सर क्लियर, सर क्लियर है। सुहानी भी क्लियर है सर, क्लियर है, नो डाउट क्लियर है सभी बच्चों को। अब हम अगले कॉन्सेप्ट पे बढ़े। अभी तक हमने क्या सीखा सर? EOQ सीखा, और EOQ बहुत अच्छे से सीख लिया हमने, छोटे छोटे क्वेश्चंस और सारी चीजें। मैं कुछ होमवर्क भी देना चाहूंगा EOQ का, मैं देखता हूं आप कितने ईमानदारी के साथ निकालोगे उसे। मैं EOQ के होमवर्क कुछ क्वेश्चंस हैं, होमवर्क मैं HW लिख रहा हूं, होमवर्क, होमवर्क। इस क्वेश्चन में ना अभी रीऑर्डर लेवल पूछा है जो अभी हम सीख जाएंगे थोड़ी देर में ही। देखो कितने क्वेश्चन है आपके प्रैक्टिस के लिए, और ये सारे सिर्फ और पांच पांच मिनट के क्वेश्चंस हैं, ये नहीं करना। तो अभी तक जितने भी क्वेश्चन मैंने टिक किए सर वो कौन से थे सर? वो थे इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी के सारे के सारे क्वेश्चंस थे।